नमस्कार दोस्तों, rajasthan current affairs 2019 में आपका स्वागत है। देखिए, अभी हर एग्जाम में करंट अफेयर का एक बहुत अच्छा रोल हो गया है। तो राजस्थान के जितने भी एग्जाम हैं और ख़ासकर PHARMACIST exam, जो rajasthan pharmacIST exam 2018 है, तो उसके लिए मैं करंट अफेयर आपके लिए लेके आया हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। The first question, Padmashri 2019 for Rajasthan. देखिए, अभी जो पद्मश्री अवार्ड मिले हैं उसमें से राजस्थान के भी दो किसान हैं, उनको ये अवार्ड मिला है। जगदीश प्रसाद पारिक तथा हुकम चंद्र पाटीदार, दोनों किसान हैं और दोनों जैविक कृषि करते हैं। देखिए, जैविक खेती क्या होती है, पहली बात को बता दूं, जैविक कृषि में क्या है, अपन कोई भी पेस्टिसाइड का यूज़ नहीं करते। राजस्थान का पहला जो जैविक जिला है वो कौन सा है? डूंगरपुर। एक ये सवाल आ चुका है। तो चलिए पहले बात करता हूँ मैं जगदीश प्रसाद पारिक। जो जगदीश प्रसाद पारिक हैं ये सीकर जिले से बिलोंग करते हैं और इन्होंने 25 किलो फूलगोभी उगाने का रिकॉर्ड बनाया है। दूसरे हैं हुकमचंद पाटीदार। हुकमचंद पाटीदार हैं, ये अपने झालावाड़ ज़िले के हैं और इन्होंने जैविक तरीके से धनिया, मेथी, लहसुन और गेहूं की जो फसल है उसको उगाया है। चलिए next question, Jaipur literature festival 2019। देखिए क्वेश्चन का बनता है कि जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल 2019 में इस साल ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी द्वारा किस वर्ड को Hindi word of the year घोषित किया गया है। देखिए 2018 के लिए जो हिंदी वर्ड है डिक्शनरी में उसको वो है नारी शक्ति। देखिए नारी शक्ति क्यों चुना गया, क्या रीज़न है? क्योंकि अभी कुछ दिनों में एक तो खासकर अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस है, उसके ऊपर नारी शक्ति पुरस्कार देने की घोषणा की है, जिससे नारी शक्ति जो शब्द है इसका उपयोग काफ़ी बढ़ गया है। दूसरा, एक जो ट्रिपल तलाक वाला मामला चल रहा था तथा जो केरल का सबरीमाला मंदिर है वहाँ पे महिलाओं के प्रवेश को अनुमति नहीं दी, तो इसकी वजह से जो नारी शक्ति वाला शब्द है ये काफ़ी ज़्यादा लाइमलाइट में आ गया है। जबकि 2017 में जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है उसने आधार को Hindi word of the year घोषित किया था। नेक्स्ट सवाल, क्वेश्चन क्या बना है कि केंद्रीय साहित्य अकादमी अवार्ड, केंद्रीय साहित्य अकादमी अवार्ड 2019 के लिए किसको सेलेक्ट किया गया है? तो केंद्रीय साहित्य अकादमी अवार्ड है उसके लिए डॉक्टर राजेश राव को सेलेक्ट किया गया है। और क्यों सेलेक्ट किया है? इन्होंने इनकी जो काव्य कृति है कविता दे दे देवे दीठ, इसके लिए इनको सेलेक्ट किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंद्रहवीं विधानसभा। देखिए दोस्तों अभी चुनाव हुआ है राजस्थान में पंद्रहवीं विधानसभा का, तो चुनाव से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं। अभी अगर अपन बात करें जो महिला सुपरवाइजर का पेपर हुआ था उसमें भी एक सवाल आया था कि राजस्थान का जो चुनाव हुआ इस साल उसकी जो नामांकन की अंतिम तारीख कितनी थी, ये सवाल आ चुका है इसमें से। चलिए इसमें से क्या क्या इंपॉर्टेंट सवाल बनते हैं अपन उस पर डिस्कस करते हैं। पहला सवाल कि इस बार का जो पंद्रहवीं विधानसभा है इसमें टोटल कितनी महिलाएं विधायक बनी है? देखिए 24 महिलाएं इसमें विधायक बनी है। चौ अभी देखिए अभी जो वापस उपचुनाव हुआ है उनतीस जनवरी को, उससे पहले के कितनी संख्या थी? ट्वेंटी थ्री, तेईस संख्या। लेकिन चौबीसवीं जो सोफिया खान है, जिन्होंने रामगढ़ अलवर है, कांग्रेस की प्रत्याशी है, वो जीत के आई हैं, तो संख्या हो गई है चौबीस। बारह विधायक कांग्रेस की हैं, दस भाजपा की विधायक हैं और अन्य के दो विधायक हैं। ये टोटल मिला के चौबीस जो महिला विधायक हैं इस बार की विधानसभा में चयनित हुई हैं। नेक्स्ट, पंद्रहवीं विधानसभा के मुख्यमंत्री, जो पंद्रहवीं विधानसभा है उसके जो मुख्यमंत्री कौन है? अशोक गहलोत। अशोक गहलोत राजस्थान के पच्चीसवें मुख्यमंत्री हैं। इससे पहले उन्नीस सौ अट्ठानवे में बन चुके हैं और दो हज़ार आठ में इन्होंने दो बार ही राजस्थान के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। नेक्स्ट, उप मुख्यमंत्री सचिन पायलट को बनाया गया है। देखिए सचिन पायलट हैं वो पाँचवें नंबर के उप मुख्यमंत्री, इससे पहले चार बन चुके हैं। पहले बने थे टीकाराम पालीवाल, दूसरे हरिशंकर भाभड़ा, तीसरे बनवारी लाल बैरवा और चौथा कमला बेनीवाल। नेक्स्ट, टोटल मतदान कितना हुआ है? Seventy four point sixty nine percent मतदान। देखिए दो हज़ार तेरह में ये seventy five point twenty three था, मतलब कि जीरो पॉइंट फिफ्टी फोर का इसमें डिक्रीज हुआ, मतलब कम हुआ है। नेक्स्ट, कांग्रेस को थर्टी नाइन पॉइंट थ्री जो टोटल वोट हैं वो मिले हैं, भाजपा को मिले हैं थर्टी एट पॉइंट एट प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि दो जो ये पंद्रहवा जो लोक विधानसभा चुनाव है इसके अंदर कहाँ पर उपचुनाव वापस से पुनर्मतदान करवाया गया था? देखिए गंगानगर की करणपुर विधानसभा है, वहाँ पे गांव है अठारह बीबी गांव, वहाँ पे इसको वापस से पुनर्मतदान करवाया गया था। नोटा दो हज़ार अठारह में जो नोटा में वोट पड़े हैं वो कितने पड़े हैं? चार लाख सड़सठ हज़ार दो सौ बावन। और जो दो हज़ार तेरह है उसमें ज़्यादा पड़े थे, मतलब नोटा के अंदर थोड़ी सी कमी आई है। मैक्सिमम नोटा के वोट कहाँ पड़े हैं? कुशलगढ़ में ग्यारह हज़ार दो और मिनिमम पड़े हैं आसींद एक सौ चौवन। मैक्सिमम मतदान कहाँ हुआ है? जैसलमेर की पोखरण तहसील पर, यहाँ पे लगभग अस्सी प्रतिशत मतदान हुआ है। और सबसे अधिक वोटों से इस बार कौन जीते हैं? तो वो जीते हैं कैलाश मेघवाल, लगभग पिचहत्तर हज़ार चौहत्तर हज़ार पाँच सौ बयालीस वोटों से वो जीते हैं। नेक्स्ट, पंद्रहवीं विधानसभा है, इसके अध्यक्ष से बनाया गया है तो डॉक्टर सी पी जोशी हैं, इनको पंद्रहवीं विधानसभा का अध्यक्ष बनाया गया है और ये नाथ द्वारा है, वहाँ पे विधायक भी रह चुके हैं, वहाँ से विधायक भी हैं। नेक्स्ट, दो हज़ार उन्नीस में जयपुर का निगम जो मेयर है वो किसे बनाया गया है? ये भाजपा के बागी प्रत्याशी हैं विष्णु लाटा, इनको बनाया गया है, क्योंकि इससे पहले मेयर थे वो अशोक लाहोटी और अब वो विधायक बन गए हैं। अगला सवाल, हाल ही में नया पुलिस कमिश्नर किसे बनाया गया है? तो हाल ही में बीजू जॉर्ज बीजू जॉर्ज जोसेफ को नया पुलिस कमिश्नर बनाया गया है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर प्रदेश के किस जिला कलेक्टर को उत्कृष्ट कार्य के लिए सम्मानित किया गया है? देखिए दिनेश चंद्र जैन हैं जो वर्तमान में पाली की जिला कलेक्टर हैं, उनको 24 जनवरी 2019 को राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर प्रदेश के मतलब सम्मानित किया गया था। क्यों किया गया था? इन्होंने बेटी बचाओ जो बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम है उसमें बालिकाओं को इन इनेबलिंग गर्ल चाइल्ड एजुकेशन श्रेणी में अच्छा कार्य किया था, इसकी वजह से सरकार ने इनको सम्मानित किया है। नेक्स्ट सवाल, एसआई की ट्रेनिंग कराने में देश भर में सबसे बढ़िया ट्रेनिंग सेंटर कौन सा है? तो भाई देश भर में सबसे बढ़िया ट्रेनिंग सेंटर है जोधपुर। नेक्स्ट, पर्यटन विभाग। पर्यटन विभाग राजस्थान सरकार ने अपना नया स्लोगन क्या दिया है? तो देखिए 2019 में जो नया स्लोगन आया है वो आया है पधारो हमारा देश। देखिए पधारो हमारा देश राजस्थान में स्टार्टिंग में यही था। उन्नीस सौ तिरानवे में जो निर्देशक थे ललित के पंवार, उन्होंने पधारो हमारा देश का स्लोगन दिया था। उन्नीस सौ अट्ठानवे में चेंज हो गया कलरफुल राजस्थान। 2016 में इसको वापस से बदल दिया जाने क्या दिख जाए। आर एस 2016 में सवाल आ चुका है, इसलिए इंपॉर्टेंट बनता है। दूसरी बात, इंग्लिश जो पर्यटन विभाग है उसने दो तरह के लोगो लॉन्च किए। इंग्लिश में क्या है, Rajasthan the incredible state of India, और जो दूसरा हिंदी में है उसमें है राजस्थान भारत का अतुल्य राज्य। अगला सवाल, राजस्थान के किस शहर में प्रथम व द्वितीय विश्व युद्ध के वीर योद्धाओं की याद में वॉर मेमोरियल बनेगा? तो देखिए वॉर मेमोरियल है ये कहाँ पे बनेगा? ये जोधपुर में बनेगा। क्यों बनेगा? देखिए प्रथम व द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था, उसमें जो अदम्य साहस का परिचय देने वाले मारवाड़ के जो वीर योद्धा हैं उनको ये समर्पित होगा और उनकी जो वीर गाथाएं हैं उनकी याद दिलाएगा। नेक्स्ट सवाल, खेलो इंडिया यूथ गेम्स में राजस्थान का कौन सा स्थान रहा है? देखिए राजस्थान का इसमें ग्यारहवां स्थान रहा है और 2018 में राजस्थान का अठारहवां स्थान रहा था। राजस्थान ने 10 गोल्ड, 16 सिल्वर और 18 ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। और राजस्थान से जो मैक्सिमम खिलाड़ी थे उन्होंने 36 खिलाड़ी हैं बास्केटबॉल में भाग लिया था और इसका आयोजन कहाँ हुआ था? पुणे, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट सवाल, तेरहवां Ramnath Goenka excellence in journalism award ये किसको दिया गया है? ये दिया गया है गुलाब कोठारी। गुलाब कोठारी कौन है? ये जो राजस्थान पत्रिका उसके संपादक हैं। नेक्स्ट, खुशबू कंवर ने क्वेश्चन बनता है कि प्रदेश की किस महिला ने सत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में राज राजपथ पर महिला सैनिक टुकड़ी का नेतृत्व किया था? तो देखिए खुशबू कंवर, खुशबू कंवर हैं, इन्होंने जो गणतंत्र दिवस था राजपथ पर फर्स्ट बार असम राइफल की खुशबू में जॉब करती है, महिला सैनिक है, उसकी टुकड़ी का नेतृत्व किया था। खुशबू राजस्थान की निवासी हैं। नेक्स्ट, चांद ई फोर। देखिए चांद ई फोर क्या है? चांद ई फोर है ये चाइना का अंतरिक्ष यान है। चाइना ने जो चंद्रमा है, मतलब चंद्रमा के ऊपर इसको जो उतारने का काम किया है। इसमें जयपुर के मनीष शर्मा है, इन्होंने ये जो प्रोजेक्ट था इसमें बहुत हेल्प की थी। क्या हेल्प की थी कि जो जियोलॉजिकल मैप है उसको आधार माना था और उसके आधार पर ये जो अंतरिक्ष यान इसकी लैंडिंग करवाई गई थी। नेक्स्ट, 25 जनवरी 2019 को राष्ट्रीय मतदाता दिवस के अवसर पर देश की प्रदेश की किस जिला निर्वाचन अधिकारी को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? देखिए ये पुरस्कार मिला है आरती डोगरा को। क्यों किया? क्योंकि जो विधानसभा चुनाव हुआ था 2018, उसमें दिव्यांगजनों के लिए उन्होंने बहुत अच्छा काम किया था, मतलब उनकी सुविधाओं का ध्यान रखा था, इसलिए ये इनको मिला गया है। नेक्स्ट, कांकाणी जोधपुर। क्वेश्चन क्या है कि राजस्थान के किस स्थान पर भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड भेल ने सैन्य उपकरणों की मेंटेनेंस और रिपेयरिंग यूनिट स्थापित की है? देखिए यहाँ पे क्या होगा, ये जो आकाश मिसाइल है या जो राडार प्रणाली है आदि का मेंटेनेंस हो जाएगा, क्योंकि अभी तक क्या करते थे, इनकी जो देखभाल और रिपेयरिंग है उसके लिए इनको बेंगलुरु जाना पड़ता था। Next, dedicated refinery skill centre Jodhpur. मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रदेश के किस शहर में डेडिकेटेड रिफाइनरी स्किल सेंटर खोले जाने की घोषणा की है? इसकी घोषणा की है जोधपुर में। देखिए पचपदरा बाड़मेर में 2022 तक रिफाइनरी का काम पूरा होने के साथ ही जोधपुर में रिफाइनरी स्किल सेंटर भी खोला जाएगा। नेक्स्ट, वृद्धावस्था पेंशन योजना। देखिए राजस्थान में वृद्धावस्था पेंशन योजना चल रही है, इनमें क्या हुआ है कि 1 जनवरी से ढाई सौ रुपये की बढ़ोतरी हो गई है। पहले 500 मिलते थे, अब मिलेंगे साढ़े सात सौ रुपये। और इसके पात्र कौन है? पिचहत्तर या पिचहत्तर साल से जो बड़ी आयु के बुजुर्ग हैं वो इसके पात्र हैं। नेक्स्ट, एकलव्य व मीरा पुरस्कार। देखिए एकलव्य मीरा पुरस्कार क्यों दिए जाते हैं? ये राजस्थान में 10वीं और 12वीं के में टॉप करने वाले बच्चे होते हैं, लड़का या लड़की, उनको मिलते हैं। एकलव्य पुरस्कार तो मिलता है लड़के को, और जो मीरा पुरस्कार ये मिलता है लड़की को, छात्रा को। देखिए पहले इसमें ग्यारह हज़ार रुपये देते थे, अब देंगे इक्कीस हज़ार रुपये। और दूसरा अवार्ड जो ट्वेल्थ वाले हैं उसमें पहले इकतीस सौ मिलते थे, मिलेंगे ग्यारह हज़ार रुपये। नेक्स्ट, बीसलपुर बांध के किस नदी से पानी लाने की परियोजना का कार्य चल रहा है? वो नदी है ब्राह्मणी नदी। और ब्राह्मणी नदी कहाँ से है? चित्तौड़गढ़ में बहती है। चर्चा में क्यों है? क्योंकि बीसलपुर बांध में पानी लाने के लिए ये जो नवासी किलोमीटर की नहर बनेगी और इससे जयपुर, अजमेर व टोंक इनको पानी मिलेगा। क्यों? यहाँ पे पानी की बहुत ज़्यादा कमी है। ओके, नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। करंट जीके का नेक्स्ट वीडियो अभी बनाने की मैं आपको तैयार करूँगा और जल्दी आपके लिए मैं वीडियो बनाऊँगा। थैंक यू दोस्तों।